हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी update आप सभी के लिए आ रही है। वैसे स्टूडेंट जो लोग बिहार के बीएड कॉलेजों में एडमिशन के लिए Floating या freezing ऑप्शन को सेलेक्ट किया है, दोस्तों आप सभी के लिए नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके आप लोगों के लिए अति आवश्यक सूचना जारी की गई है। दोस्तों आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट है और C E T B Ed 2019 और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं Floating ऑप्शन चुनाव करने वाले अभ्यर्थियों के लिए अति आवश्यक सूचना। तो वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने Floating ऑप्शन सेलेक्ट किया था उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण update आ रही है। साथ में freezing वाले के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण update है इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि इस तरह की लेटेस्ट update सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों देख सकते हैं कि दिनांक 17 अप्रैल 2019 से लेकर 30 अप्रैल 2019 के बीच में आयोजित काउंसलिंग में अभ्यर्थियों ने अपने आप को या तो Floating के श्रेणी में रखा है या तो freezing के श्रेणी में। मात्र वही अभ्यर्थी जो हैं दिनांक 1 मई से 4 मई के बीच तिथिवार सीट एक्सेप्टेंस फी जो एक हज़ार रुपये एस बी I collect के माध्यम से जमा कर ज्ञान भवन में उपस्थित होंगे। दोस्तों वैसे स्टूडेंट जिन लोगों ने freezing ऑप्शन सेलेक्ट किया है वही अभ्यर्थी जो है केवल पेमेंट करेंगे। जिन्होंने काउंसलिंग के दौरान freezing श्रेणी को चयन किया है वही अभ्यर्थी जो है ज्ञान भवन में जाएंगे और एक हज़ार रुपये fee payment करेंगे। वहीं पे जिन अभ्यर्थियों ने अपने आप को Floating श्रेणी में रखा है वे अपनी वास्तविक स्थिति को जानने के लिए 5 मई 2019 को देख सकते हैं कि वेबसाइट है W W dot Bihar C E T B Ed dot com website का अवलोकन करेंगे। और Floating श्रेणी का चयन करने वाले अभ्यर्थी दिनांक 1 मई 2019 से 4 मई 2019 के बीच ना तो हज़ार रुपये की राशि जमा करेंगे और न ही ज्ञान भवन पधारेंगे। दोस्तों आप सब यहाँ पर देख सकते हैं कि वैसे स्टूडेंट जो लोग Floating ऑप्शन सेलेक्ट किए हैं वे अभ्यर्थी जो है न तो हज़ार रुपये जमा करेंगे और न ही आप सभी जो है ज्ञान भवन जाएंगे 1 मई से लेकर 4 मई 2019 के बीच में। तो Floating वाले करेंगे क्या? तो Floating वाले करेंगे यही कि आप सभी जो भी अभ्यर्थी Floating सेलेक्ट किए हैं अभ्यर्थी जो हैं पाँच मई को नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के वेबसाइट को चेक करेंगे। उस दिन काफ़ी महत्वपूर्ण update आप लोगों के लिए जारी की जाएगी। तो, तो वैसे अभ्यर्थी जो लोग freezing सेलेक्ट किए हैं वे लोग जो हैं एक मई से लेकर चार मई के बीच में आप लोग जो है fee payment करेंगे। fee payment करने के बाद उसका फ़ी रिसिप्ट आप लोग जो है प्रिंट आउट लेंगे और आप है पटना ज्ञान भवन में उपस्थित होंगे और आप लोग जो है फाइनल कॉलेज एडमिशन लेटर आपको मिलेगा। जो अभ्यर्थी हज़ार रुपये fee payment करेंगे उन्हीं को फाइनल कॉलेज एडमिशन लेटर जो है मिलेगा। जो लोग सीट एक्सेप्टेंस फ़ी हज़ार रुपये फ़ी पे करेंगे, वहीं पे Floating वाले जो हैं एक से चार के बीच में आप लोग जो है fee payment नहीं करेंगे। पाँच मई 2019 को आप लोगों के लिए विशेष update जो है नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर जारी किया जाएगा, पेपर के माध्यम से जारी किया जाएगा, चैनल पे भी पूरी update दी जाएगी। तो दोस्तों ये है पूरी update. पूरी update जानने के बाद अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए ताकि उन्हें भी पूरी update मालूम चल सके। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। Have a nice day.